तो dear student welcome to my channel. आज इस टॉपिक के बारे में हम बात कर रहे हैं, उसमें हम उन क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे जिसके अंदर अगर दो या दो से अधिक लिक्विड या द्रव हमारे पास आ जाते हैं किसी क्वेश्चन के अंदर, और उसके अंदर अगर हमें संतुलन की स्थिति पूछी जाती है तो वो कैसे सॉल्व करना है। तो जैसे हमारा एक क्वेश्चन है कि एक लकड़ी का जो बेलन है जिसकी ऊंचाई एच है और उसका अपेक्षित घनत्व यानी specific gravity three by four है। जल और तेल यानी वाटर और ऑयल, इसमें दो लिक्विड हो गए। तो इस तरह से आपके पास क्या होंगे, दो हमेशा लिक्विड होंगे। बेलन का जो अक्ष है यानी जो एक्सिस है वो ऊर्ध्वाधर यानी वर्टिकल है। तेल का जो घनत्व है, अपेक्षित घनत्व स्पेसिफिक ग्रेविटी वो हमें दे रखा है, और तेल के जो स्पर्श में बेलन की लंबाई है वो हमें दे रखी है स्मॉल ए, यानी लेंथ ऑफ सिलेंडर दे रखा है। तो हमें फाइंड आउट क्या करना है कि बेलन की कितनी लंबाई द्रवों के बाहर है, यानी एक तरह से दो लिक्विड भरे हुए हैं और उसके अंदर बेलन की जो लेंथ है कुछ पार्ट उससे बाहर भी है, वो हमें फाइंड आउट करना है। और दूसरा पार्ट फाइंड आउट क्या करना है, यह भी ज्ञात करो कि तेल की कितनी अतिरिक्त ऊंचाई बेलन को ढक देगी। यानी इसके अंदर जो है वो दो तरह के सेक्शन है कि एक के अंदर हमें फाइंड आउट करना है कि लेंथ जो कि आउटसाइड है, और दूसरे के अंदर वो लेंथ अगर हम बढ़ते हैं तेल से यानी ऑयल से तो हमें कितनी अतिरिक्त ऊंचाई चाहिए होगी। तो इसके लिए सबसे पहले हमारे को क्या करना है, लेट क्या करना है, माना बेलन की त्रिज्या जो हम लेट रेडियस ऑफ सिलेंडर क्या मान लेंगे स्मॉल are, द्रवों से बाहर जो बेलन की लंबाई है वो हम क्या मान लेंगे स्मॉल एक्स। तो हमारा जो डायग्राम है उसके अंदर अगर आपको ये जो ब्लैक में अंदर नज़र आ रहा है वो हमारा क्या हो गया, एक तरह से तेल हो गया, क्योंकि ऑयल जो है वो ऊपर रहेगा और वाटर कहाँ रहेगा, नीचे रहेगा। तो जो हमारा जो ऑयल है उसके लिए हमें ऑलरेडी क्या दे रखा था कि जो लंबाई है वो ए है, तेल की लंबाई। तो हमने उसी इसलिए क्या मार्क किया है कि टोटल हाइट जो है वो अपन जनरली क्या लेते हैं, एच लेते हैं। उसके बाद में जो नेक्स्ट सेक्शन के अंदर जो हमने डिफाइन किया है, ए जो हो गई हमारे ऑयल की लेंथ हो गई, एक्स जो है वो पार्ट है जो कि हमें डिटरमाइन करना है कि जो दोनों द्रवों से बाहर है। तो ऑब्वियस है ये एच है, ये एक्स है और ये ए है, तो बची हुई जो लेंथ है, जो वाटर की लेंथ हो गई वो क्या हो गई, H minus A minus X. तो इसलिए हमने बाहर की जो लेंथ है उसको एक्स मान लिया था, length of cylinder outside liquid. जल में बेलन की लंबाई ऑब्वियस है, दोनों को डिफरेंस निकालेंगे वो आ जाएगी H minus A minus X. अब यहाँ पर जो जब भी दो द्रवों से भरा हुआ कोई भी पात्र हो, दो या दो से अधिक द्रवों से भरा हुआ, तो उसके अंदर हमेशा हमें क्या लगाना है, प्लवमान सिद्धांत यानी प्रिंसिपल ऑफ फ्लोटेशन। तो उसके अंदर क्या होगा कि बेलन का जो भार होगा वो किसके बराबर होगा, जितने भी लिक्विड हैं उसके द्वारा विस्थापित, क्योंकि कोई भी चीज़ अगर हम फिलअप करेंगे तो वो उस <coughs> वेट को क्या करेगी, डिस्प्लेस करेगी। तो बेलन द्वारा विस्थापित तेल का भार है, बेलन द्वारा विस्थापित पानी का भार, यानी displace weight by oil and displace weight by water. तो अब हमें क्या करना है, स्पेसिफिक ग्रेविटी हमें दे रखी है बेलन का, जो स्पेसिफिक ग्रेविटी हमें क्वेश्चन में दे रखा है थ्री बाई फोर, जो कि लकड़ी से बना हुआ है, तेल का यानी ऑयल का दे रखा है, और पानी का घनत्व हम सब जानते हैं कि एक होता है। तो इसके बेस पर अगर हम इक्वेशन लिखते हैं तो वो हम कैसे लिखेंगे वो हम देखते हैं अब। तो बेलन का जो भार होगा वो किस पर डिपेंड करेगा कि बेलन का जो एरिया है, तो बेलन का एरिया क्या होता है हमारे पास, पाई आर स्क्वायर एच. उसको हमें किससे मल्टीप्लाई करना है, बेलन की स्पेसिफिक ग्रेविटी जो हमें क्या दे रखी है three by four multiplied by G. तो ये तो हो गया बेलन का भार। इक्वल टू में क्या आएगा, बेलन द्वारा विस्थापित तेल का भार। तो तेल के भार के लिए हमारे पास क्या आएगा, पाई आर स्क्वायर, उसकी ऊंचाई कितनी है हमारे पास, ए है, और तेल का जो आपेक्षिक घनत्व हमें कितना दे रखा है, वन बाई टू, और मल्टीप्लाइड बाय जी। उसके बाद हम आएंगे पाई आर स्क्वायर पानी के लिए, तो पानी का जो हाइट है वो कितना है, H minus A minus X है, और उसका जो घनत्व है वो वन है, और मल्टीप्लाइड बाय जी। तो ये हमने क्या कर दिया, पूरी इक्वेशन को डिफाइन कर दिया। बेलन के लिए हो गया, ये ऑयल के लिए, तेल के लिए हो गया, और ये जल के लिए हो गया। तो अब अगर हम इसमें से जो भी हमारी वैल्यू है उसको अगर हम कैंसिल आउट करते हैं तो ऑब्वियस है पाई आर स्क्वायर आपस में क्या हो जाएंगे, कैंसिल आउट, और जी भी आपस में क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट। तो हमारे पास क्या बचेगा यहाँ पर, three by four into H equal to, यहाँ पर क्या बचेगा, ए बाई टू, ठीक है, और यहाँ क्या बचेगा, H minus A minus X. तो three by four H equal to, अब एच माइनस एक्स ये तो एज इट इज़ रहेगा, ए बाई टू में से ये जाएगा तो माइनस का क्या रह जाएगा, ए बाई टू। अब एच एस दो जगह है हमारे पास, तो उसको भी अगर हम काउंटर करें, क्योंकि हमें जो निकालना है वो एक्स निकालना है, तो एक्स को मैं इधर ट्रांसफ़र कर देता हूँ तो माइनस का प्लस हो जाएगा, और एच ऑलरेडी था, और यहाँ क्या हो जाएगा थ्री बाई फोर एच और माइनस ए बाई टू। तो ये हमारे पास कितना बच जाएगा, four H minus three H, तो H by four minus A by two. तो ये हमारे पास किसकी वैल्यू आ गई, पहले पार्ट की, कि वो ऊंचाई जो कि बेलन के बाहर है, जो द्रव और तेल से अलग है। अब दूसरा पार्ट जो है उसके अंदर हमें क्या डिफाइन करना है कि हमें एक्स्ट्रा हाइट जो, जो बचा हुआ पार्ट यानी एक्स जो है उसको हमें ऑयल से भरना है। तो ऑयल से भरने के लिए सबसे पहले फिर से वही कंसेप्ट हमें लगाना पड़ेगा कि अगर हम उसको लेट मान लेते हैं कि जो ऊंचाई माना ऊंचाई जो है वो हम मान लेते हैं डी है, जिसको कि हम फिलअप करने वाले हैं, और वो भी किससे फिलअप करने वाले हैं, तेल यानी ऑयल से। तो पहले से ऊंचाई जो थी वो कितनी थी हमारे पास, पहले से ऊंचाई जो कि तेल की थी, क्योंकि तेल के बारे में बात हो रही थी ए थी। तो अब कुल तेल की जो ऊंचाई है वो हमारे पास क्या हो जाएगी, एक तरह से A plus D. तो बची हुई जो पानी की ऊंचाई रह जाएगी, पानी की ऊंचाई वो कितनी रह जाएगी हमारे पास, हाइट ऑफ वाटर कि H minus A plus D. तो ये उसने खुद ने कहा है क्वेश्चन में कि तेल से बढ़ना है, इसलिए हमने ये कंसिडर किया है। अब हम फिर से प्लवमान सिद्धांत लगाते हैं, तो सबसे पहले आएगी बेलन का जो भार है वो आएगा तो pi R square H three by four G, इसमें तो कोई चेंज आएगा नहीं। उसके बाद तेल का जब आएगा तो पाई आर स्क्वायर, अब तेल की जो टोटल ऊंचाई है वो कितनी हो गई है, ए प्लस डी, जो पिछले पार्ट में क्या थी, केवल ए थी, multiplied by one by two into G plus pi R square H minus A minus D हो जाएगा और multiplied by one into G. तो इस तरह से हमने इस पूरी इक्वेशन को डिफाइन कर दिया है। फिर से pi R square pi R square pi R square cancel out हो जाएगा, जी जी और जी क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट। तो यहाँ फिर से क्या बचेगा, three H by four that is equal to one by two into A plus D plus H minus A minus D. अब हमें डी निकालना है तो ऑब्वियस है डी वाली टर्म को हम एक तरफ रखेंगे, बाकी सबको दूसरी तरफ। तो ये हो जाएगा A by two D by two H minus A minus D. क्योंकि हमें डी से मतलब है तो थ्री एच बाई फोर, ठीक है, ए बाई टू में से माइनस ए जाएगा तो माइनस ए बाई टू इधर आके क्या हो जाएगा, प्लस ए बाई टू, और डी बाई टू में से अगर माइनस डी जाता है तो इक्वल टू में क्या रह जाएगा, माइनस का डी बाई टू, और एच जो है उसको भी हम इधर ट्रांसफर कर देते हैं तो यहाँ क्या आ जाएगा, माइनस का एच, और ये हो जाएगा प्लस। अब डी बाई टू क्योंकि नेगेटिव है तो इसको इधर लेके आ जाते हैं तो D by two equal to, यहाँ पर जो अपन माइनस करते हैं तो माइनस का एच बाई फोर बचेगा और जाके क्या हो जाएगा, प्लस का एच बाई फोर और ये हो जाएगा माइनस का ए बाई टू। तो D by two equal to क्या हो जाएगा हमारे पास, फोर एल से आ जाएगा तो एच माइनस टू ए। अब इस टू को अगर फोर से कैंसिल आउट करें तो डी इक्वल टू क्या हो जाएगा हमारे पास, H minus two A divide by two. तो ये वो हाइट आ जाएगी तेल की एक्स्ट्रा हाइट जो कि हम उसमें यूज़ करना चाहते हैं। तो इसलिए इस क्वेश्चन के दो पार्ट थे, जिसमें हमें एक में तो एक्स निकालना था जो कि बेलन के बाहर की लंबाई थी, और उस लंबाई को किससे बढ़ना था सेकंड पार्ट में तेल से, जिसको हमने डी माना, तो डी की वैल्यू ये आ गई। तो इस तरह से इस क्वेश्चन को हम सॉल्व कर सकते हैं। अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो ये हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है। एक बेलन दिया हुआ है इसमें भी, जिसका आपेक्षिक घनत्व इसमें सिग्मा दिया हुआ है, जबकि पिछले क्वेश्चन में थ्री बाई फोर था जो कि वुड से बना हुआ था। अक्ष जो है वो फिर से ऊर्ध्वाधर है यानी वर्टिकल है एक्सिस, और आपेक्षिक घनत्व जो है वो जो लिक्विड उसमें भरे हुए हैं उनके घनत्व दे रखे हैं सिग्मा वन और सिग्मा टू। तो हमें प्रूव करना है कि जो इन दोनों का जो कॉमन सरफेस होगा वो जो डिवाइड कर रहा है दो पार्ट में, वो जो रिलेशन आएगा वो क्या हो जाएगा, sigma minus sigma two ratio sigma one minus sigma. तो इसमें फिर से दो लिक्विड हैं और दोनों लिक्विड जो है वो बेलन की टोटल लेंथ को दो पार्ट में डिवाइड कर रहे हैं। तो यहाँ पर ऐसा पार्ट नहीं है कि जिसमें दिया हुआ है कि आ, कुछ पार्ट में लिक्विड भरा हुआ और कुछ पार्ट खाली है, तो पूरा बेलन क्या हो रखा है, भर रखा है। तो इसलिए हम जब डायग्राम बनाएंगे इसमें तो फिर से हम डायग्राम में क्या कंसिडर करेंगे कि बेलन जो है उसके अंदर जो टोटल हाइट है वो पूरी की पूरी ऑक्यूपाइड है, रेड और हमने ब्लू से या ब्लैक से मार्क किया है। जो लेंथ है, जो हाइट है, वो हमने मार्क की एक में एक्स और एक में वाई, यानी क्योंकि कुल जो बेलन है पूरा का पूरा लिक्विड से भरा हुआ है। तो सबसे पहले हम क्या लेट करेंगे कि माना बेलन का जो आधार है यानी बेस रेडियस क्या मान लेंगे, स्मॉल ए। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन जो जो हमने डेंसिटी दे रखी है स्पेसिफिक ग्रेविटी, वो सिग्मा वन और सिग्मा टू दे रखी है। अब यहाँ पर प्लवमान सिद्धांत फिर से लगाएंगे तो बेलन का जो भार होगा वो विस्थापित द्रवों के भार का क्या होगा, योगफल होगा। तो बेलन का जो भार अगर निकालते तो बेलन का सबसे पहले हम एरिया लिखते हैं, तो बेलन का एरिया क्या होगा, पाई आर स्क्वायर, ठीक है। जनरली हम क्या लिखते हैं, एच लिखते हैं, लेकिन यहाँ अगर हम एच को डिफाइन करते हैं जैसे इस तरह से, ये हमारा एच है, तो एच जो है वो किसके बराबर हो सकता है, इन दोनों हाइट के एडिशन के। तो इसलिए हम एच की जगह क्या लिख देंगे यहाँ पर, x plus y multiplied by बेलन का जो स्पेसिफिक ग्रेविटी हमें दिया हुआ सिग्मा मल्टीप्लाइड बाय डब्लू, ठीक है। डब्लू क्या है हमारा आपेक्षिक भार है। इक्वल टू क्या होगा, यहाँ पर दो हाइट है, एक एक्स है और एक वाई है, तो एक में आपको हाइट एक्स रखनी है, एक में वाई रखनी है। सिमिलरली आपको एक में जो स्पेसिफिक ग्रेविटी है वो एक में सिग्मा वन रखनी है और एक में सिग्मा टू रखनी है। तो इस तरह से हम इसको डिफाइन कर सकते हैं। तो क्या लिखेंगे यहाँ पर, पाई आर स्क्वायर, ठीक है, x sigma one into W plus pi r square y sigma two into W. तो इस तरह से हमने दोनों को डिफाइन कर दिया। फिर से pi r square pi r square pi r square आपस में क्या हो जाएंगे, कैंसिल आउट हो जाएंगे, ठीक है। डब्लू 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 भी क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट। अब हमें फाइंड आउट क्या करना है कि जो डिवाइड कर रहा है कॉमन सरफेस वो किस रेशियो में कर रहा है। तो हमारे पास इधर क्या बचा, देखो x plus y into sigma equal to यहाँ बचा x sigma one plus y sigma two. तो एक तरह से हमें एक्स अपॉन वाई का रेशियो निकालना है, तो ऑब्वियस है कि एक्स एक्स को एक तरफ रख देते हैं, एक्स सिग्मा इधर से आएगा minus x sigma one equal to y sigma two minus y sigma. X common आ गया sigma minus sigma one, y common आ गया सिग्मा टू माइनस सिग्मा। तो एक्स अपॉन वाई की वैल्यू क्या आ गई, sigma two minus sigma upon sigma minus sigma one. अब इसको जो क्वेश्चन में दिया हुआ है उसमें सिग्मा पहले लिख रखा है ऊपर और यहाँ सिग्मा नीचे, जो नीचे लिखा हुआ सिग्मा वो बाद में लिखा हुआ है। तो हम क्या कर सकते हैं, इसमें माइनस कॉमन ले सकते हैं। तो sigma minus sigma two upon sigma one minus sigma. तो ये हमारे पास क्या आ गया, इस क्वेश्चन का आंसर आ गया। तो इस तरह से जो दो लिक्विड वाले क्वेश्चन है उसमें हम इजीली उसको डिफाइन कर सकते हैं। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, अब हमें दिया हुआ है एक लंबवृत्तीय शंकु दिया हुआ है, यानी कोन दिया हुआ है, जिसका घनत्व यानी डेंसिटी हमें स्पेसिफिक ग्रेविटी दे रखी है रो। अब उस पात्र में भरा हुआ है दो लिक्विड जिनके स्पेसिफिक ग्रेविटी यानी आपेक्षिक घनत्व दे रखे हैं सिग्मा वन और सिग्मा टू। सीट्स जो है वो नीचे की ओर यानी वर्टेक्स जो है वो डाउनवर्ड है, ये इंपॉर्टेंट पार्ट है इसमें। उसके बाद में हमें प्रदर्शित क्या करना है कि जो प्लेन ऑफ सेपरेशन है, प्लेन ऑफ सेपरेशन यानी हिंदी में क्या कहेंगे, जो कि उसको पृथक कर रहा है, यानी दो भागों में विभाजित कर रहा है। तो शंकु के अक्ष से उसकी लंबाई का जो भाग है वो ये वाला पार्ट होना चाहिए। तो यहाँ पर मेन चीज़ क्या आ गई, एक तो लंबवृत्तीय शंकु यानी कोन आ गया, दूसरा उसका जो वर्टेक्स है वो नीचे की ओर है, तीसरा उसमें जो दो लिक्विड भरे हुए उनके जो स्पेसिफिक ग्रेविटी वो ये है, और शंकु खुद का जो घनत्व है वो दे रखा है। तो फिर से हमने सबसे पहले किस पर ध्यान देना है, डायग्राम पर। तो डायग्राम जो है वो हमारा ये हो गया, ये हमने शंकु मान लिया यानी कोन, इसमें सिग्मा वन और सिग्मा टू दो स्पेसिफिक ग्रेविटी मान ली हमने। ऑब्वियस है कि सिग्मा टू ऊपर रखा है, सिग्मा वन नीचे रखा है। टोटल हाइट हमारी एच होती है, पहले वाले लिक्विड का अगर हाइट एक्स है तो बच्चे वाले क्या क्या होगा, एच माइनस एक्स होगा। तो क्या कर लिया हमने, शंकु के आधार की त्रिज्या लेट कर ली हमने, हाइट लेट कर ली और अर्ध शीर्ष कोण यानी सेमी वर्टिकल एंगल लेट कर लिया। फिर से हमें क्या लगाना है, जब भी दो या दो से अधिक लिक्विड आएंगे तो प्लवमान सिद्धांत यानी प्रिंसिपल ऑफ फ्लोटेशन। और फिर से जैसे अभी हमने पिछले क्वेश्चन में डिस्कस किया, वहाँ पर क्या था, बेलन था, यहाँ पर क्या हो जाएगा, शंकु हो जाएगा। अब इसके अंदर शंकु का जो वॉल्यूम है वो हमें डिफाइन करना होगा। तो शंकु का वॉल्यूम हम जानते हैं कि क्या होता है, one upon three pi r square h. तो सबसे पहले अगर हम इसको डिफाइन करते हैं शंकु के आयतन को, तो हम क्या लिख सकते हैं, one upon three pi r square h. अब हम जानते हैं कि टेन अल्फा जो होता है वो होता है हमारा आर बाई एच। तो आर की जगह हम क्या लिख सकते हैं यहाँ पर, एच टेन अल्फा। तो उससे क्या फ़ायदा होगा कि शंकु का जो वॉल्यूम है उसके अंदर आर की जगह एच टेन अल्फा लिखेंगे तो h square tan square into h, तो ये क्या हो जाएगा, h cube tan square alpha. तो ये हमारी इक्वेशन जो है वो हमें यूटिलाइज करनी है। तो अगर हम यहाँ पर इसको मेंशन करते हैं तो क्या लिख सकते हैं, शंकु के बाहर के अंदर one upon three pi h cube tan square alpha equal to. अब हमें इक्वल टू में जब जाएंगे तो शंकु के अंदर जो है वो जो सेक्शन होता है वो कॉमन नहीं होता है, यानी पैरेलल लाइन नहीं होती है। तो यहाँ पर ये सेक्शन अलग है और ये सेक्शन अलग है। तो इस वाले सेक्शन की अगर हम बात करते हैं तो इसकी हाइट एक्स है, तो उसके बेस पर अगर हम इसको वॉल्यूम को डिफाइन करते हैं तो क्या लिख सकते हैं यहाँ पर, वन अपॉन थ्री, हमें जस्ट एच की जगह क्या लिखना है, एक्स लिखना है, तो x cube tan square alpha plus, अब इस वाले पार्ट के अंदर अगर हम आते हैं तो ये वाला पार्ट हम कैसे निकाल सकते हैं कि टोटल शंकु का जो वॉल्यूम है, यानी जो अगर हम बाहर की बात करें उसमें से इस पार्ट को अगर माइनस कर दें तो इस वाले पार्ट का हमें रिजल्ट मिल जाएगा। तो हम क्या करेंगे, टोटल जो है वो टोटल हमारा क्या है, one upon three pi h cube tan square alpha में से माइनस कर देंगे किसको, one upon three pi x cube tan square alpha को। ठीक है, तो इसको माइनस करने पर हमें ये चीज़ मिल सकती है। अब ये जो है ये तो हमारा वॉल्यूम वाला पार्ट है। अब इसको हमें किससे मल्टीप्लाई करने का करना पड़ेगा, इसके रेस्पेक्टिव स्पेसिफिक ग्रेविटी से। तो हमारी क्या थी यहाँ पर, रो इंटू जी हो जाएगा, क्योंकि हमें रो दे रखा है क्वेश्चन के अंदर, जो शंकु का जो आपेक्षिक घनत्व हमें क्या दे रखा है, रो दे रखा है, तो उसके बेस पर हमने कर दिया।
अब दूसरा वाला जो है ये वाला one upon three pi x cube, इसको हम किससे मल्टीप्लाई कर देंगे, रो वन जी से, और जो रिजल्टेंट दूसरा वाला है इसको मल्टीप्लाई कर देंगे रो टू जी से। तो जो हमारे पास पार्ट बचेगा इसके बाद में वो क्या बच जाएगा हमारे पास, h cube rho minus sigma two is equal to h cube rho minus sigma two is equal to क्या बच जाएगा, x cube sigma one minus sigma two. यानी इसको हम सॉल्व करेंगे तो one upon three pi, one upon three pi और वन अपॉन थ्री पाई, ये तो आपस में क्या हो जाएंगे, कैंसिल आउट हो जाएंगे। जी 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 भी क्या हो जाएगा हमारा आपस में कैंसिल आउट हो जाएगा। तो उसको रिजल्ट करने पर यह आएगा। और लास्ट में हमें क्या निकालना है, जो एक्स और एच की जो हाइट है, जैसे ये जो है ये हमारा नीचे वाला सेक्शन है और टोटल हाइट, इन दोनों का जो रेशियो है, तो एक्स अपॉन एच अगर हम निकालते हैं तो x cube by h cube आएगा सबसे पहले। तो x cube by h cube क्या आ जाएगा हमारे पास, rho minus sigma two upon sigma one minus sigma two. अब ऑब्वियस हमें एक्स बाई एच अगर निकालना है या हमें जो प्रूव करने को कहा गया उसमें पावर जो है वो वन अपॉन थ्री दे रखी है, तो दोनों तरफ क्यूब रूट ले लेंगे हम, तो ये पावर टोटल क्या हो जाएगी वन बाई थ्री। तो इस तरह से जो क्वेश्चन आते हैं अगर एग्जाम में जिसमें दो लिक्विड भरे हुए हैं और उसके अंदर अगर हमें संतुलन पता करना है तो प्लवमान सिद्धांत यानी प्रिंसिपल ऑफ फ्लोटेशन की हेल्प से हम उसको सॉल्व इजीली कर सकते हैं। तो मिलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच। और इस वीडियो को अगर पसंद आया हो तो लाइक एंड शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.